हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका इस नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम कस्टम ड्रॉप डाउन बनाने वाले हैं, ठीक है? Custom drop down with search option. तो जैसे आपने ऑलरेडी लाइक ऑलरेडी यूट्यूब पे वीडियो सर्च किए होंगे तो उसमें क्या होता है कि uh, बहुत सारी वीडियोस में बताया गया है कि कस्टम ड्रॉप डाउन कैसे बनाएं, बट वो थर्ड पार्टी package की हेल्प से बनाया गया है, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हो ये एक react native custom drop down करके एक package है और इसके अंदर कुछ ऐसा है, जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ सर्च का ऑप्शन आता है और कुछ इस तरीके का हमें फीचर मिलता है सिलेक्ट करने का, ठीक है। तो अगर मान लो ये package यूज़ कर रहे हैं तो क्यों ना हम इस package की जगह पे खुद से बनाना सीखें कि कैसे इस तरीके का ड्रॉप डाउन बना सकते हैं ना, जिससे फिर आप उसके हिसाब से अपनी नीड के हिसाब से जितना चाहो उतना कस्टमाइज कर सकते हो, जितना चाहो उतना अच्छा यूआई और कर सकते हो, है ना। तो वो चीज़ को हम बनाना सीखेंगे इस वीडियो के अंदर। तो मैं आपको अपना डेमो दिखाता हूँ जो मैंने बनाया है, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक कंट्री पिकर बनाया हुआ है, कंट्री सेलेक्टर बोल सकते हो, कंट्री का ड्रॉप डाउन बनाया हुआ है जिसमें मैंने कंट्री का डेटा डाला है। अभी देखो यहाँ पे मैं एक बार इसको रिफ्रेश कर लेता हूँ, इसको आपको समझ में आए कि फर्स्ट स्टेज क्या है। जब मैं यहाँ पे इस ऐप को रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे देखो सेलेक्ट कंट्री का ऑप्शन आपको दिख रहा है। अब जब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो यहाँ जैसे ही मैंने क्लिक करा मुझे एक नीचे से ऑप्शन आ गया सर्च और या फिर ये पूरी कंट्रीज की लिस्ट है, ठीक है। या तो हम इसको डायरेक्टली कोई भी है उसको सेलेक्ट कर सकते हैं, वहाँ सेलेक्टेड दिखाई देगा जो भी सेलेक्टेड होगी कंट्री, या फिर यहाँ पे हम कोई भी सर्च कर सकते हैं। मान लो हम इंडिया से हैं तो हम अपना इंडिया सर्च करेंगे और मैं जैसे इस इंडिया पे क्लिक करूँगा इंडिया सेलेक्ट हो गया। अब दोबारा से मान लो मैं इंडिया की जगह पे यूएस सर्च करता हूँ, ऑस्ट्रेलिया सर्च कर लिया, मान लो मैंने ऑस्ट्रेलिया सर्च करा, तो अब यहाँ पे क्या है, सर्च का ऑप्शन भी है और ये भी है। जब हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये गायब हो जाता है। तो इस तरीके का हमें अगर ड्रॉप डाउन बनाना है और इसको हम कितना भी कस्टमाइज कर सकते हैं, क्योंकि हम लॉजिकली बना रहे हैं खुद से, तो कितना भी कस्टमाइज कर सकते हैं, कोई बाउंडेशन नहीं है। package के अंदर बाउंडेशन होती है, यहाँ कोई बाउंडेशन नहीं है, हम कितना भी अच्छे से अच्छा यूआई बना के बना सकते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ हम इस वीडियो के अंदर देखने वाले हैं, तो वीडियो को पूरा देखना, स्किप मत करना, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ें सीखेंगे और इस तरीके का ड्रॉप डाउन बनाएंगे हम, ठीक है। तो कोडिंग स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लो और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ठीक है, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो कोडिंग स्टार्ट करते हैं।
ओके, तो बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक स्क्रीन बना रखी है custom drop down dot J S, ठीक है। ये स्क्रीन हमने बना रखी है। अब इस स्क्रीन के अंदर हम बिल्कुल स्क्रैच से स्टार्ट करेंगे। तो मैंने कुछ इमेजेस यूज करी हैं ड्रॉप डाउन की जो इमेजेस होती हैं वो, ठीक है। और बाकी मैंने एक डेटा यूज़ करा है, कंट्रीज़ का डेटा, कंट्री का जेसन एरे बोल सकते हो, ठीक है। तो वो जेसन एरे मैंने अपनी एक दूसरी फाइल में जो मैंने आपको डेमो दिखाया था उसमें सेव कर रखा था, वो मैं इस प्रोजेक्ट को, ये प्रोजेक्ट का आपको क्या मिल जाएगा, गिटहब लिंक मिल जाएगी इस प्रोजेक्ट की। तो आप वहाँ से सारी चीज़ें, आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, वहाँ पे आपको सारी चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, जो मुझे कंट्रीज़ का एरे मिला था जेसन एरे, वो मैं यहाँ पे अपने पेस्ट कर लिया हूँ, क्योंकि ये तो लिखने वाला काम है नहीं, ये रिकॉर्डिंग वाला नहीं है। ये मुझे एक, एक मुझे एरे मिला, वो मैंने यहाँ पे कॉन्स्ट कंट्रीज़ करके मैंने ले लिया और उसके अंदर डाल दिया, ठीक है। अब आगे की कहानी में स्टार्ट करते हैं। कोई भी package हमें इंस्टॉल नहीं करना, कोई कुछ नहीं करना, क्योंकि ये बिल्कुल कस्टम ड्रॉप डाउन है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करते हैं, ये कंट्रीज की लिस्ट है, ठीक है। इसको मैं सबसे पहले यहाँ पे स्टाइल देता हूँ और इस स्टाइल में मैं यहाँ पे स्टाइल शीट ले लेता हूँ, const styles style sheet dot create, ये लो, ठीक है। यहाँ मैं कंटेनर ले लेता हूँ, एक कंटेनर फ्लेक्स वन, ठीक। और यहाँ मैं दे देता हूँ स्टाइल्स डॉट कंटेनर, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे एक टेस्ट ले लेता हूँ और इस टेस्ट को हेडिंग बना लेता हूँ, क्या, सेलेक्ट कंट्री ड्रॉप डाउन, ठीक है। इसको स्टाइल दे लेते हैं हम, styles dot heading, font size रखेंगे हम, font size twenty, font weight eight hundred और margin top hundred, align self centre, country drop down, ठीक है। बात करते हैं अगली चीज़ की। हमें क्या करना है, यहाँ पे एक ड्रॉप डाउन वाला जो यूआई होता है वो बनाना है हमें, ठीक है। सेलेक्टर बोल सकते हैं, ड्रॉप डाउन का जो सेलेक्टर वाला एरिया होता है वो। उसके लिए क्या करेंगे, हम उसे टचेबल ओपेसिटी में बनाएंगे क्योंकि उसे क्लिकेबल बनाना है। तो हमने टचेबल ओपेसिटी ले ली और इसको स्टाइल देंगे हम, स्टाइल स्टाइल्स लेके styles dot drop down selector, ओके, अब इसको थोड़ा सा स्टाइल दे देते हैं, सॉरी विथ, विथ को 90%, height 50, border radius 10, border width 0.5, border colour grey light में, और अलाइन सेल्फ सेंटर और मार्जिन टॉप 50। तो कुछ यहाँ ये आ गया, कूल। अब भाई हमें क्या चाहिए, लेफ्ट साइड में हमें सेलेक्टेड जो भी कंट्री होगी वो चाहिए होगी, या फिर सेलेक्ट नहीं किया उससे पहले जो हमें टाइटल दिखाना है, ठीक है, प्लेस होल्डर एक तरीके से वो दिखाना है वो, और राइट साइड में क्या आइकन ड्रॉप डाउन का, तो हमें ये यहाँ पे फ्लेक्स डायरेक्शन क्या लेना पड़ेगा, रो, और जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन, और align items centre, padding left 15, padding right 15। Cool, इतनी काफ़ी है स्टाइलिंग। इस टचेबल ओपेसिटी के अंदर चलते हैं। यहाँ पहला टर्म जो होगा वो क्या होगा, टेस्ट। तो मैं यहाँ पे टेस्ट डाल देता हूँ, सेलेक्ट कंट्री, ये आ गया, परफेक्ट। दूसरी तरफ एक इमेज लेनी है तो मुझे मैं इमेज ले ली, इमेज को करो इंपोर्ट, सोर्स रिक्वायर, सॉरी एक ही होगा क्योंकि मैंने डायरेक्टली इसी रूट फोल्डर में डाल रखी है image, drop down dot P N G और स्टाइल स्टाइल्स डॉट आइकन। अब आइकन दोनों का साइज सेम होगा तो मैं आइकन कॉमन ले सकता हूँ, है ना। तो कॉमन आइकन ले लिया यहाँ पे आइकन, और इसका साइज होगा विथ 24, हाइट 24। कूल, 24 यहाँ पे 20 कर लेते हैं, थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा दिख रहा है मुझे, ठीक है। अब ये तो बन गया, ये बन गया। अब इस पे क्या करते हैं भाई, इस पे क्लिकेबल वगैरह सेट करते हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे एक क्या करना पड़ेगा, कॉन्स्ट सेलेक्टेड, जब सेलेक्ट करेंगे तो सेलेक्टेड कंट्री हम दिखाएंगे ना यहाँ पे, यहाँ दिखाने के लिए चाहिए हमें, तो हम एक स्टेट ले सकते हैं। आफ्टर सेलेक्ट हम इसको सेट करवा देंगे वैल्यू, सेट सेलेक्टेड कंट्री, स्टार्टिंग में क्या होगा, मान लो ये होगा सेलेक्टेड, हाँ सॉरी सेलेक्ट कंट्री, स्टार्टिंग में ये होगा, ठीक है, सेलेक्ट कंट्री हो गया, सेलेक्ट कंट्री। तो यहाँ पे इसको ये हटा के सेलेक्टेड कंट्री में डाल दिया, ठीक। अब ये जो टचेबल हमने बनाया इसको क्लिक भी तो कराना पड़ेगा, तो const is clicked set is click clicked use state, starting में क्या होगा फॉल्स। यहाँ पे इसके जो है इस पे ऑन प्रेस लगा देंगे बटन पे, सेट is clicked. अब इसको क्या करेंगे, नेगेटिव जैसा भी होगा उसका पॉइंट हो जाएगा ना, तो इस क्लिक्ड को मैंने कर दिया। अब कंडीशन क्या लगानी है कि जब भी ये क्लिक हो तो ये आइकन जो है ना, ये आइकन क्या हो जाए उल्टा। अब उल्टा करने के लिए हम क्या करेंगे, दो इमेजेस यूज करने वाले, तो यहाँ पे हम इस क्लिक की कंडीशन लगाए, क्लिक्ड है तो कुछ अलग आइकन दिखे, अदरवाइज कुछ दिखे। तो यहाँ पे मान लो मैंने ये पेस्ट कर दिया कंडीशन, दूसरी पेस्ट कर दी यहाँ। तो इस क्लिक पे यहाँ पे मैंने एक आइकन ले रखा है आपको लोड का, अप की साइड का है। तो जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो देखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। अब बात करते हैं जब इस पर क्लिक करें तो ये आइकन ऊपर जा रहा है, पर यहाँ पे हमें क्या चाहिए, एक लेआउट चाहिए ड्रॉप डाउन के लिए, है ना। तो यहाँ पे एक व्यू ले लेते हैं और इस व्यू को मैं स्टाइल दे देता हूँ, styles drop down area, okay. Drop down area को हम क्या देंगे, विथ 90%, हाइट हाइट दे देते हैं 300, border radius 10, margin top 20, background colour white और एलिवेशन 5। ये एरिया यहाँ पे आ गया। अलाइन सेल्फ सेंटर, परफेक्ट, ठीक है। अब ये एरिया जब भी दिखना चाहिए जब मैं क्लिक करूं और ये ऊपर की साइड जाए एरो तब, है ना, जब ओपन होगा ये सेलेक्टर। तो ये एरिया को मैं कंडीशन लगाऊंगा इस क्लिक्ड, तो ये एरिया दिखेगा, अदरवाइज नल। परफेक्ट, मैंने चेंज करा, ठीक है। अब बात करते हैं दूसरी चीज़ की। जब इस पर क्लिक करा, हमने ओपन करा, तो यहाँ पे मैं सबसे पहले क्या दिखाना है, Search, और उसके बाद मैं फ्लैट लिस्ट लगानी है, ठीक है। तो कर लेते हैं सेटअप। सबसे पहले मैं क्या चाहिए, text input, text input source, sorry source का क्या होगा यहाँ पे, प्लेस होल्डर Search और style, styles dot search, search input, cool, search input, okay, width रहेगी नाइन्टी परसेंट, हाइट रहेगी fifty, border radius ten, border width three point five, border colour ये आ गया, ठीक है। सॉरी मोबाइल का साउंड डिस्टर्ब कर दिया, साइलेंट कर, ओके। अब ये आ गया तो मैं इसे क्या करना पड़ेगा, अलाइन सेल्फ के मार्जिन हमें चाहिए होगा अराउंड ट्वेंटी, मार्जिन टॉप ट्वेंटी, और पैडिंग चाहिए होगी लेफ्ट फिफ्टीन, परफेक्ट, ठीक है। अब बात करते हैं अगली चीज़ की। Search option दे दिया, अब हमें इसके नीचे क्या करना है, फ्लैट लिस्ट लगानी है। तो एक फ्लैट लिस्ट, ओके, डेटा के अंदर मुझे यहाँ पे वो डेटा दिखाना जो सिलेक्टेड भी हो सकता है और पुराना डेटा भी हो सकता है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक कॉन्स्ट डेटा नाम का सेट डेटा एक वो लूँगा जिसको जब मैं डेटा सर्च करूँगा ना तो वो भी अपडेट हो। तो यहाँ पे कंट्रीज़ का डेटा मैं इस डेटा के अंदर डाल दे रहा हूँ, स्टार्टिंग में यही होगा, ठीक है। कंट्रीज़ का यूज कहाँ करेंगे वो मैं भी बताऊँगा। Data render item, item index return, और यहाँ इसको मैं टचेबल बनाऊंगा और इसके अंदर style, styles dot country item, country item को यहाँ पे लेके चलते हैं विथ eighty percent, height fifty, border bottom width point two, border colour, border bottom colour eighty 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 के ओपन किया। ये देखो उतने ज़्यादा आइटम्स दिखने लगे जितनी कंट्रीज हैं। Align self centre, perfect. 85 कर लो इसको, ठीक है, जिससे सॉरी 85, तो ये यहाँ इक्वल तक आ गया, ठीक, ओके। अब बात करते हैं इसके अंदर क्या चाहिए हमें, टेक्स्ट चाहिए, तो मैं यहाँ पे एक टेक्स्ट लूँगा और इस टेक्स्ट में जो डेटा है स्ट्रक्चर डेटा का वो है आइटम डॉट कंट्री, तो यहाँ मैं देखो दिखा दूंगा, ठीक है। अभी मुझे यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, जस्टिफाई कंटेंट, क्योंकि मुझे क्या वर्टिकली सेंटर में दिखाना, अभी देखो ऊपर आ रहा था, ठीक है, परफेक्ट दिख रहा है, ओके। अब क्या करना है भाई, जब इस पर क्लिक करूं, जब इस पर क्लिक करूं तो यहाँ पे सेलेक्ट हो जाना चाहिए ना, तो मैंने सेलेक्टेड कंट्री का पहले से ही एक स्टेट ले रखी, तो इस बटन पे क्लिक करूंगा, ऑन प्रेस मतलब इस आइटम पे क्लिक करूंगा, तो मुझे क्या सेट सेलेक्टेड कंट्री और इसमें आइटम डॉट कंट्री, अगर सेलेक्ट करेंगे तो क्या ये ड्रॉप डाउन हो जाना चाहिए क्लोज्ड, तो set is click, set is clicked को क्या कर देंगे फॉल्स, और ओके कूल, देखते हैं, ठीक है, ठीक। अब बात करते हैं क्या सर्च फीचर की बात कर लेते हैं। तो पहले यहाँ पे क्या बनाना है, ऑन सर्च एक मेथड बनाना है, कॉन्स्ट ऑन सर्च के इसके अंदर क्या सर्च हुआ वर्ड आना चाहिए ना, तो टेक्स्ट टेक्स्ट करके मैंने एक यहाँ कंडीशन डाल दी। अब क्या करेंगे, ये जो डेटा है इस डेटा के बेस पे हमें सर्च करना है ना, तो let temp data equals to data dot filter, filter के अंदर क्या आइटम आएगा, आइटम को यहाँ मैं क्या करूँगा, एक कंडीशन लगा दी मैंने, फिल्टर लगा दिया, फिल्टर में item dot country dot to lower case, lower case में कर लिया, इंडेक्स ऑफ मतलब जो वैल्यू इस इस कंट्री इस आइटम के अंदर जो ये वैल्यू हम आइटम किससे चेक करेंगे, कंट्री से, और कौन सी वैल्यू चेक करेंगे जो ऊपर हम टेक्स्ट लेके आ रहे हैं वो, और टू लोअर केस पे भी लगाएंगे क्योंकि एक ही लाइक स्ट्रक्चर में हम कंडीशन लगा सकते हैं। अगर ये वैल्यूज मैच हो रही है मतलब तो ये सर्च का जो रिजल्ट है ना वो माइनस वन से ज़्यादा आएगा, अगर माइनस वन आएगा मतलब ये वैल्यू मिल ही नहीं रही, तो हमें यही वाला आइटम रिटर्न करना है जो मैच हो रहा है वही वाला आइटम, वही वही आइटम रिटर्न करने हैं। तो एक टेम्प डेटा के अंदर क्या एक नई लिस्ट बन के आ जाएगी। फिल्टर का मतलब ही होता है एक नई लिस्ट रिटर्न करना है ना, तो यहाँ एक नई लिस्ट बन के आ जाएगी। जैसे मैंने फिल्टर का एक लास्ट वीडियो डाला था फ्लैट लिस्ट का, वही सेम लॉजिक है। अब ये नई लिस्ट को हम क्या करेंगे, सेट डेटा के अंदर टेम्प डेटा को दे देंगे, ठीक। अब यहाँ पे जो हमने टेक्स्ट इनपुट लगाया है कहाँ गया, ये रहा। यहाँ ऑन चेंज टेक्स्ट डालेंगे, इसके अंदर टेक्स्ट ऑन सर्च, इसके अंदर टेक्स्ट डाल दिया, ठीक है। अभी सर्च करके ट्राई करते हैं। यहाँ मैं इंडिया सर्च करूँ, ठीक है, आ रहा है इंडिया, दो में इंडिया में इंडियन भी है इस वजह से, ठीक है। अगर इसके बाद स्पेस डालेंगे तो चला जाएगा। तो इंडिया आ रहा है, अभी नहीं आएगा क्योंकि अभी परफेक्टली काम क्यों नहीं कर रहा है, क्योंकि हमने सिर्फ एक ही कंडीशन डाली है, मतलब टेक्स्ट डायरेक्टली आ गया उसके बेस पे। अभी यहाँ कंडीशन डालेंगे क्या, if text is not equal to ये, तब कौन सी कंडीशन होनी चाहिए, ये वाली कोड लगना चाहिए सर्च वाला। अब जब भाई जब टेक्स्ट के अंदर क्या आ रहा है, एम्प्टी स्ट्रिंग आ रही, तो हमें ये लॉजिक लगाने का कोई फायदा है नहीं, तो हम क्या करेंगे, एल्स सेट डेटा के अंदर जो हमने ऊपर कंट्रीज की ओल्ड पूरी लिस्ट दे रखी है, पूरी लिस्ट वो यहाँ डालेंगे, इसलिए कंट्रीज को मैंने अलग डाल रखा है, ठीक है। अब इसको देखते हैं, जैसे देखो मैंने इसको सेव करा है, ठीक है, देखो पूरा आ गया ना, जैसे मेरा एम्प्टी गया, मैंने इंडिया सर्च किया, ठीक, आ रहा एक, जैसे मैं इसको कैंसिल कर रहा हूँ पूरा आ गया, ठीक है। अभी वो एरर दिख रहा था ना, मतलब एरर क्या मतलब इशू आ रहा था ना, पर अब काम कर रहा है। अब दूसरी बात करते हैं कि मान लो मैंने अफगानिस्तान सेलेक्ट करा, मैं दोबारा से यहाँ गया, ठीक है, अब मैंने कुछ टाइप कर दिया, मान लो मैंने इंडिया टाइप कर दिया और मैंने इंडिया सेलेक्ट कर दिया, अब मैंने दोबारा से करा तो फिर से ये लिस्ट आ रही है, कौन सी जो सर्च हमने करी थी फिल्टर्ड लिस्ट आ रही है, हमें तो ऐसा चाहिए ना, हमें चाहिए पूरी लिस्ट। तो इस चीज़ के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, जब हम सर्च कर रहे हैं ऑन सर्च, तो इस तरीके से टेस्ट जा रहा है ना, यही कॉपी पेस्ट करो, और जब यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं कोई भी कंट्री हमने, तो फिर से ऑन सर्च में हमें ब्लैंक भेजना है, जिससे सर्च वाला आइटम वहाँ पे क्या पुरानी लिस्ट आ जाए। दूसरी चीज़, एक चीज़ और है, हमने यहाँ पे क्या एक रेफरेंस लेना है, कॉन्स्ट search search ref, यहाँ पे क्या लेना, यूज रेफ, और यूज रेफ ले लिया तो हम क्या करेंगे, जब भी सर्च हो जाएगा, सेलेक्ट हो जाएगा डेटा, मैं क्या करूँगा search ref dot current dot clear, जो हमारा इनपुट फील्ड है उसे क्लियर करना मुझे। अब ट्राई करके देखते हैं। मान लो मैंने यहाँ सेलेक्ट करा और मैंने इंडिया डाला, इंडिया मैंने सेलेक्ट कर दिया। अच्छा, can not property clear, okay okay one second, input में तो दिया ही नहीं ना मैंने, ref search ref, okay try करें दोबारा से। मान लो मैंने इंडिया कर दिया, सेलेक्ट करा मैंने, दोबारा से जाएंगे तो पूरा मिल रहा है ना, ठीक है। मान लो मैंने ऑस्ट्रेलिया सर्च करा, पूरा मिल रहा है ना, ठीक है, परफेक्ट, ऑस्ट्रेलिया भी सर्च हो रहा है। अब देखो पूरा फीचर एकदम बढ़िया है। अब इस तरीके के यार ड्रॉप डाउन के अंदर कितना भी कस्टमाइजेशन लगा, यार मान लो यहाँ पे राइट साइड में आपने फ्लैग लगा दिए, यहाँ पे आप कंट्री कोड्स डाल सकते हो, या फिर कुछ भी और चीज़ बना रहे हो जिसमें इस तरीके का फीचर, तो आप कितना भी कस्टमाइज कर लोगे। थर्ड पार्टी पैकेजेस में हर तरीके का कस्टमाइजेशन नहीं मिलता है। और ज़रूरी क्या है, जब हम जो चीज़ें बिना फिल्टर के कर सकते हैं, कम से कम उन्हें तो बिना फिल मतलब बिना पैकेज के कर सकते हैं, तो उन्हें बिना पैकेज के कर लें। उसके अलावा जहाँ पे हमारी लाइक बहुत ही ज़्यादा नेसेसरी और वो चीज़ लॉजिकल नहीं हो रही, तब पैकेज यूज़ करना ठीक है। तो ये तो छोटी मोटी चीज़ें, कंपोनेंट बना रहे हैं तो कंपोनेंट इस तरीके से बना सकते हैं, ठीक है भाई। तो अगर वीडियो अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तो लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो अगर अभी तक नहीं किया है, ठीक है। ये कोड का यूआरएल आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आराम से वीडियो को देखो, बाद में कोड को भी अपने पास रखो जिससे आपको रेफरेंस बना रहेगा, ठीक है। तो चलते हैं, मिलते हैं एक नए वीडियो में आ, कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।